Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है भारत is India पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे pakistan के मशहूर पत्रकार Sohaib Chaudhary को, जिनकी स्पेशल गेस्ट होंगी Bharat की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील नाज़िया इलाही खान जी। तो ये वीडियो काफी इंपॉर्टेंट, इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बहुत मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके किसी लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
पहुंच सके। कोई इंसान हो या कोई कंट्री हो, जब तक वो अपने पास्ट से नहीं सीखता, जब तक वो अपने इर्द गिर्द के माहौल से, इन्वायरमेंट से नहीं सीखता, जब तक वो अपने साथी की या साथ वाले की गलती से नहीं सीखता, तब तक वो आगे नहीं बढ़ सकता। कुछ दिन पहले की बात है, कुछ टाइम पहले की बात है कि मालदीव ने एक मिस्टेक की आउट इंडिया कैंपेन स्टार्ट करके, और फिर उसके बाद हमें जो उसके रिजल्ट थे वो मालदीव में देखने को मिले। इंडिया ने जिस तरीके से उसका रिएक्शन किया देखने को मिला। सेम यही चीज अभी हमें बांग्लादेश की तरफ से खबरें आ रही हैं कि वहां पे जो अपोजिशन है वो ये अपना गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर डाल रही है कि इंडिया को बॉयकॉट किया जाए, इंडियन प्रोडक्ट्स को बांग्लादेश में बॉयकॉट किया जाए। लेकिन उनकी प्राइम मिनिस्टर ने बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड ये अपना स्टेटमेंट दिया। उन्होंने बोला है कि जो लोग बांग्लादेश में इंडियन प्रोडक्ट्स को बॉयकॉट करना चाहते हैं, सबसे पहले उन्हें अपनी बीवियों की जो इंडियन साड़ियां हैं उनको जलाना होगा, उनको फेंकना होगा। सबसे पहले उन्हें जो है इंडियन मसाला जात यूज करते हैं अपने घरों में, उन चीजों को बॉयकॉट करना होगा, फिर उसके बाद बॉयकॉट इंडिया की बात करेंगे। इसी हवाले से नाज़िया इलाही खान हमारे साथ मौजूद है, इनसे बात करेंगे कि आखिर क्या वजह है कि हम अपने साथ वाले से देख के क्यों नहीं सीख पाते, हम अपने पास की मिस्टेक को समझ क्यों नहीं पाते। अस्सलाम वालेकुम नाज़िया जी।
वालेकुम अस्सलाम, जय जय श्री राम, हर हर Mahadev। Good morning Shoaib.
Good morning Nazia ji, कैसी हैं आप? ठीक है, खैरियत से हैं?
बिल्कुल फ्रेश, कल थोड़ी थकी।
क्योंकि मैं जानता हूं कि होली में, होली के दिनों में आपके मतलब आप गिरी थी या शायद इस, आपको थोड़ी चोट आई थी, इसलिए मैंने सोचा पूछूं आप खैरियत से हैं। तो
नहीं, मैं तो ट्रैवल भी कर रही हूँ, काम भी कर रही हूँ, सब कुछ वही टूटे हुए पैर को लेकर के सब कुछ कर रही हूँ।
नहीं, इस इस बात में तो कोई शक नहीं है। तो मैं आपको कैमरे से, कैमरे के सामने भी और कैमरे के बगैर भी ये कहता हूँ कि जितनी एनर्जी आप में हम देखते हैं, आप हम एक काम करके थक जाते हैं। मतलब हमारा सारा दिन का ऑलमोस्ट यही काम रहता है, यूट्यूब वीडियो रिकॉर्डिंग और थोड़ा बहुत इन चीजों में थोड़ी सी स्टडी। लेकिन आप कोर्ट भी देखती हैं, आप मीडिया भी देखती हैं, फिर अपने घर को भी देखती होंगी और साथ ही साथ अपना जो पॉलिटिक्स है उसमें भी आपका काफी टाइम जाता होगा। तो इसलिए आपको तो सलूट करना पड़ेगा इस काम की वजह से, आपकी एनर्जी की वजह से। <laughs> नाज़िया जी, क्या कहना चाहेंगी बांग्लादेश के हवाले से जो स्टेटमेंट आई है उनकी प्राइम मिनिस्टर की और जो ओपिनियन है अपोजिशन की और वहां के लोगों की? अब बांग्लादेश के हवाले से I think ये हमारी पहली ही कोई ऐसी डिबेट होगी जिसके अंदर हम बांग्लादेश को डिस्कस करेंगे, क्या कहना चाहेंगी?
देखिए शोएब, सबसे पहले तो मैं ये कहूंगी कि मैं शेख हसीना को बहुत एडमायर करती हूँ। शेख हसीना जी मतलब बहुत ही एक क्विंटेसेंशियल एग्जाम्पल हैं as a Muslim lady, as a Muslim lady उन्होंने हमेशा स्ट्रेट फॉरवर्ड बातों को बहुत एक्सेप्ट किया है और भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी के साथ उनके संपर्क और बांग्लादेश के संपर्क हमेशा बहुत अच्छे रहे हैं। और जब से मोदी जी की सरकार आई है तब से बांग्लादेश को बहुत इम्प्रूव किया गया है और बांग्लादेश के साथ जो बायलेटरल और ट्रेड के रिलेशन जो रहे हैं भारत के मोदी जी के नेतृत्व में बहुत स्ट्रांग हो चुके हैं। हालांकि पहले खटपट होता रहता था जब तक तो कांग्रेस की सरकार थी, लेकिन बहुत स्मूथली भारत के प्रधानमंत्री और शेख हसीना अपने बायलेटरल रिलेशनशिप को लेकर के चले हैं। अब both nation Bharat and Bangladesh have shared history, culture, social and economic bonds, ये तो सबको पता है। और बांग्लादेश के opposition party Bangladesh National Party B B N P ने जब बॉयकॉट भारत प्रोडक्ट का एक कैंपेन स्टार्ट किया, आउट इंडिया का एक कैंपेनिंग स्टार्ट किया, तो शेख हसीना ने अपनी स्पीच के माध्यम से और लोगों के सामने उन्होंने कहा कि तुमरा नीजेर बौरमार साड़ीटा आगे जालिए दाओ। मैं बांग्लादेशी बंगाली भी जानती हूँ, ठीक है, तो उन्होंने बहुत क्लियर, क्रिस्टल क्लियर लैंग्वेज में कहा कि सबसे पहले तो अपने अपने घर में जो जो बीवियां और माँ जो साड़ियां पहनती हैं, क्योंकि हैंडलूम की साड़ी, तात की साड़ी, कोटे की साड़ी, ये सारी साड़ियां सिर्फ भारत बनाता है, सिर्फ भारत बनाता है, इसके अलावा कोई बनाता ही नहीं है।
जी जी ठीक है।
हैंडलूम और तात एक ऐसी साड़ी है जो हर जगह सिर्फ भारत बनाता है। जैसे कारपेट, ये सिर्फ कश्मीर बनाता है, जम्मू बनाता है, श्रीनगर बनाता है, कोई बनाता ही नहीं है। उलन सिर्फ श्रीनगर और जम्मू कश्मीर बनाता है, कोई बनाता ही नहीं है। तो उन्होंने बहुत अच्छा मिसाल दिया है कि भैया तुम जो इतने अच्छे अच्छे जो लॉबस्टर खा रहे हो, गोल्डन प्रॉन खा रहे हो, जो लहसुन इस्तेमाल कर रहे हो, जो अदरक इस्तेमाल कर रहे हो, जो आलू इस्तेमाल कर रहे हो, जो प्याज इस्तेमाल कर रहे हो, ये सारी चीजों से लेकर के सारी चीजों से लेकर के जो तुम अपनी माँ को और अपनी बीवियों को जो साड़ियां पहना रहे हो खुशी खुशी, उसको भी जला दो, उसको भी खत्म कर दो। और लास्ट में उन्होंने एक बहुत खूबसूरत बात कही है, मैं उनकी पूरी स्पीच सुनी हूँ शेख हसीना साहिबा ने, कि अगर तुम भारत को बॉयकॉट करते हो तो तुम्हारे घर में चूल्हा जलना बंद हो जाएगा, खाना पकना बंद हो जाएगा, तुम्हारे घर के माँ बहू और बेटियों के शरीर पर कपड़े नहीं रहेंगे, क्योंकि बांग्लादेशी मुस्लिम्स मोस्ट प्रोबेबली वो साड़ियां पहनते हैं, मोस्ट प्रोबेबली। आप ढाका जाओगे, आप बांग्लादेश जाओगे तो आपको मतलब पंद्रह सोलह साल की बच्ची के शरीर पर भी साड़ी दिखती है और वो कोटे और हैंडलूम और तात की साड़ी दिखती है।
जी बिल्कुल।
तो मुझे ऐसा लगता है कि essential import including raw material, machinery, agriculture goals, उसके बाद फिर अभी हालिया में ट्रांसपोर्टेशन को बहुत इजी किया है मोदी जी के नेतृत्व में, उसके बाद फिर रेल को बहुत इजी किया गया है। दो हज़ार सत्रह में मैंने इंडिया को, भारत को रिप्रेजेंट किया था दिवाली में बांग्लादेश को, और वेस्ट बंगाल के जो बशीरहाट जो बॉर्डर लगता है बांग्लादेश से, मैंने वहां जाकर के वहां के आर्मी ऑफिसर्स को दिवाली की मिठाइयां और पटाखे जलाए थे उनके साथ। तो उस वक्त भी वो लोग दो हज़ार सत्रह में बहुत एडमायर कर रहे थे कि नाजिया जी आप भारत की वजह से आज बांग्लादेश में नौकरी बहुत इजी हो चुकी है, ट्रांसपोर्टेशन बहुत इजी हो चुका है, हमारा आना जाना जो है वो बहुत इजी हो चुका है। तो ये, और हम ट्रेड बहुत आराम से कर रहे हैं। आप जब कैलकाटा आएंगे, वेस्ट बंगाल आएंगे शोएब, तो आपको दिखाई देगा कि बड़ा बाजार जैसे एरिया में, कैनिंग स्ट्रीट जैसे एरिया में, चांदनी जैसे एरिया में बांग्लादेशी छाए हुए होते हैं, एकदम भरे पड़े हुए होते हैं। जो जो बहुत कॉर्पोरेट एरिया है, जो बिजनेस एरिया है, वहां पर बिल्कुल छाए हुए होते हैं। आप दिल्ली चले जाइएगा तो आपको जामा मस्जिद, मीना बाजार में आप, क्योंकि वो होलसेल मार्केट है तो वहां पर बांग्लादेशी छाए हुए होते हैं। क्यों छाए हुए होते हैं? क्योंकि वो यहाँ से सस्ती चीजें खरीदते हैं और फिर वो बॉर्डर के द्वारा वो वहां जाते हैं और उसको एक्स्ट्रा दाम को बढ़ा करके वो बेचते हैं, तो उनका बिजनेस बहुत स्मूथ चल रहा होता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि बहुत ही खूबसूरत अंदाज से बांग्लादेश नेशनल पार्टी जो अपोजिशन बांग्लादेश में है उसको करारा जवाब शेख हसीना साहिबा ने दिया है, और ऐसा जवाब दिया है कि जो बांग्लादेश नेशनल पार्टी है उसको सोचना पड़ेगा दस बार कि भैया कहीं मालदीव्स की तरह हमें भी भीख का कटोरा हाथ में ना लेना पड़े, क्योंकि जो बांग्लादेश सरकार है शेख हसीना जी की, वो अभी लोकसभा इलेक्शन के बाद फिर भारत आने आने वाली भी है, मोदी जी से मिलने वाली भी हैं, ताकि उनके बायलैटरल और ट्रेड के रिलेशन और भी स्ट्रांग हो। और देखिए शोएब, मैं फिर से दोबारा बहुत जिम्मेदारी से कह रही हूँ कि पूरी दुनिया में ऐसा कोई कंट्री नहीं है, कोई भी ऐसा कंट्री नहीं है जो भारत से अभी पंगा लेना चाहेगा, जो भारत से अभी मतलब कुश्ती करना चाहेगा। हर एक देश भारत से कुश्ती छोड़ करके भारत से दोस्ती करने के मूड में है।
नाजिया जी, अब वैसे तो आपने बोला pakistan को छोड़ के।
तो मैं मैं एक सजेशन, मैं एक छोटा सा सजेशन pakistan के युवाओं को देना चाहूंगी, क्योंकि आपकी बहुत लंबी चौड़ी व्यूअर्स है माशाल्लाह, और pakistan के युवा आपको पसंद करते हैं। अभी मैं वाइजैक में थी, वहां पर भी मुझे लोग बीच पर कह रहे थे आप शोएब चौधरी जी के साथ बैठती हैं ना, तो मुझे बहुत खुशी हुई तुम्हारे, मतलब बहुत मुझे अच्छा लगा कि लोग वहां पर भी तुमको सुनते हैं। हालांकि लैंग्वेज का वहां पर तेलुगु बोला जाता है, तमिल बोला जाता है, तो वहां पर लैंग्वेज का इशू है, लेकिन वो लोग ट्रांसलेट करके सुनते हैं सबटाइटल के साथ।
तो आ, मुझे ऐसा लगता है कि अगर pakistan के युवा, जो युवा पीढ़ी है, अगर वो इस्लाम को घर के अंदर रख करके बाहर में प्रैक्टिकल हो जाए तो तो कहीं ना कहीं pakistan तरक्की में आगे चल पड़ेगा।
डेफिनेटली ऐसा ही है। और मैं एक चीज मैं भी कहना चाहता हूँ, मे भी मैं गलत हो सकता हूँ, लेकिन जिन लोगों को ऐसा लगता है कि भाई सामने वाला कुछ भी pakistan के बारे में बोल देता है और मैं चुप करके सुनता रहता हूँ, कभी आप अपने आप को मेरी जगह पे रख के देखिएगा कि क्या सामने वाले ने जो बात की है उससे कई गुना ज्यादा बात क्या pakistan में खुद मेन स्ट्रीम मीडिया करता नहीं नजर आ रहा? क्या वो झूठ बोल रहे हैं? Let's suppose Nazia Elahi Khan ने बोला है कि pakistan में इस टाइम बहुत कुछ गलत हो रहा है, तो मैं उसे कैसे काउंटर करूं? मतलब मैं क्या बोलूं कि नहीं जी आप बिल्कुल झूठ बोल रही हैं, वो आगे से मुझे ये दिखाएंगी कि ये रिकॉर्ड देख लें, ये रिकॉर्ड देख लें, ये मैं फिर मतलब उसमें फिर मैं अनबाइस्ड नहीं रह पाऊंगा। तो मेरे ख्याल से हमें खुद को पहले बेहतर करना है, फिर दुनिया खुद ही तारीफ भी करेगी, बुराई।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Sohaib Chaudhary जी के सवाल और नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक अंदाज आपको काफी पसंद आया होगा, जहां पे नाज़िया खान जी ने बात की बांग्लादेश की, खासकर बांग्लादेश की जो अपोजिशन पार्टी है जो आजकल नारे लगा रही है इंडिया आउट के। वेल उनको अभी तक समझ नहीं आया कि मालदीव्स के Bharat के साथ पंगा लेने के बाद क्या हालात हुए थे। अब शायद बांग्लादेश की बारी है, पर मुझे लगता है जो बांग्लादेश की लीडर हैं शेख हसीना जी, वो काफी समझदार, सुलझी हुई हैं और उनके रिश्ते Bharat के साथ बहुत ही अच्छे हैं, तो वो ऐसा होने नहीं देंगी। वो एक स्ट्रॉन्ग इंडिपेंडेंट लेडी है। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.